जी एन लेने टे स्पगेटी कर्फेटी वेल्कुमन विश्कार वहां दोस्तों मिनट में जार शर्मा और आज बन बात करने वाले हैं वन प्लस के बारे में तो वन प्लस नाइन और नाइन ब्रो जैसे कि आप लोगों बताएगे 23 मार्च को रिलीज होने वाले हैं कंपनी ने अपनी कॉलाबरेशन वीडियो बीज है बड़ डालते जो लोग ने वहाले हैं स्मार्टफोन श्यां के लिए तो वह कवेशाटिंग वीडियो थी जो कि मैंने अभी दो ती दिन पहले ही बनाई थी लेकर अपने इपास में आ रही है तो अपनी प्रेदिक्शन मैंने करी थ तो फोन के रेंडर्स जो है वो आटोमेटिकली लॉंज से पहले ही यह वो लीक हो जाते हैं हर जगा बहुं सते हैं Oneplus 9 और Oneplus 9 pro दोनों के रेंडर्स जो है वह बाहर आ चुके हैं and to be honest मैं इसके पहले की इस वाली वीडियो के अंदर आगे बढ़ू मैं बात करना चाहता हूँ उन वाले रेंडर्स के बारे में वाकी में काफी ज्यादा भयांका लग रहे हैं काफी ज्यादा वीडियो को लग रहे हैं यहाँ आपको वन प्लस नाइन के अंदर आइधिंग स मिड्नाइट ग्रींग का तरट जो है वह बहुत दो वाइरल हुआ था तो वही वाला सेम टू सेम कर अपको जो है वह नाइन प्रो के अंदर भी देखने को मिल रहा है और वागए में वह कैमरा हैसल ब्लैट के काफी ज्यादा प्यार लग रहे हैं नाइन प्रों के अंदर है वह आपको हैसल ब्लैट सीधा लिखा हुए देखने को मिलेगा लेकिन 9 के अंदर 9 के अंदर 9 के अंदर हैसल ब्लैट 10 के अच्छा लग रहा है मेरे ख्याद से यह वाला रेंडर जो हैसे प्यह है ब्यक्राइब का है और दुनिया बर की चीज़ें भी जो हैं लीग होई हैं दोने की दोने स्मार्टफों के बारे में लेकिन इसके पहले की मैं वीडियो के अंदर आगे बढ़ू जो कि काफी ज़ादा टाइम पहले से हिपता था अपन सबको ही कि इसके अंदर जैवो स्नाफ ड्रेगन 888 आपको देकने को मिलेगा जो थिक तरीके से स्नाफ ड्रेगन का लेटेस्ट एंडेस प्र Пр lienक ट्रसेसर है यहाँ पर स्नाफ प्रोंट्रों के अंदर आपको जैसे साथ नॉर्मल वाले OnePlus 9 के अंदर भी आपको यहीं प्रेस्टों प्रेसर देखने को मिल रहा है हाले कि पुरी की पुरी तरीके से पप्लिक लिए लॉंच होंगे तो उससे अगर ज्यादा वारी राम आती तो मैं और सदा एक्सपेक्टेड ही थी तो बारे जीवी की राम आ रही है तो यहां ठीक है जिसे कि मैंना को बता है कि वनप्लस नाइन प्रो के अंदर आपको पीछे की तर इसके अंदर वनप्लस ने जो है वो कंफर्म कराए कि सेटप जो है वो 50 मेगापिक्सल का सोनी आई-मेक्स 766 अल्टरा वाइट सेंसर के साथ में आएगा जो बाकी के तीन कैमराज है उसके अंदर आपको 48 मेगापिक्सल का आई-मेक्स 789 प्राइमरी कैमरा रहेगा और 8 प्राइगा पिसल का सेंसर अलग से रहेगा जो की डेट वगेरा नापने के काम आ सकता है या फिर मैक्रो शॉट्स के लिए भी आगे मैं बात करूँ वनप्लस 9 प्रू की डिस्प्ले के बारे में तो यहां पर आपको 120 हर्ट की QHD प्लस डिस्प्ले देखने को मिल रही है औ और अविसली हमेशा की तरह आप जो है इसकी हर्ट को और साथी साथ की QHD प्लस को कैलिबरेट कर सकते हो अगर आपको ज्यादा बैटरी लाइफ चाहिए तो फिर आप जो है इसको डाउन पॉइंट भी कर सकते हो मतलब कि आप नॉर्मल FHD प्लस पर स्विच कर सकते हो या फ 3565W की फास्ट चार्जिंग भी आपको देखने को मिल रही है तो यह वह काफी जादा भायंकर वाली चीज़ है वान प्लस की तरफ से दूसरी चीज़ जैसे कि इंटरना स्टोरेज 5G वगेरा का सपोर्ट वह सब कुछ है वह एक तरीके से ट्रेशनल स्टफ है जो कि आपको मेगापेसल बड़ा तो सेंसर का साइज भी थोड़ा से इंक्रीज होता और उसकी वज़े से आपको जह है वह अगली सी पंचोल आगे देखने को मिलती वाकिया में चाहता था कि वान प्लस जह है वह ज्यादा अच्छे से अच्छा कैमरा दे सेल्फी का और भले से वह माचपन से साथ हजार के बीच में रहेगी हो सकता है कि 51,000 तक भी पहुंच जाए तो प्राइज वह इंक्रीज होईगी सही पिछले साल के कमपारिजन में और यह तीनों की तीनों स्मार्टफों जहें 23 मार्च को आ रहे हैं अपन सब के सामने और हो सकता है कि 30 मार्च तक आ यह तो अब दो जाने आ हैं और आए हूंपके लिए पसंदे अगे भाईयों लाइक करने इस वाली वीडियो को सब्सक्राइब करने वेरे चल्ले को और बैले को दोवाना मत भूल यह तैसमा अब दोस्तों अ छुष्यां आ हो झाल सब्सक्राइ मार्च अबस्तों अज मार्च बा क्या है बलारा बाल